बेसन से बना ये वायरल फेस पैक देख लेने के बाद मुझे लगा कि इसे तो एक बार ट्राई करना बनता है और आपके साथ शेयर भी करना चाहिए ताकि इसका जो रिजल्ट है ना वो आपके साथ शेयर किया जा सके। जी हाँ, अगर आप बेसन से बने इस सिंपल से फेस पैक को अपने चेहरे पर अप्लाई करते हैं ना तो आप सिर्फ 15 मिनट में एक गोल्ड फेशियल से भी ज्यादा अच्छा और गोल्डन ग्लो अपने चेहरे पर अचीव कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल ना महंगा फेशियल और ना ही महंगी चीज़ों की ज़रूरत है आपको। बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ ये बना बेसन का फेस पैक अगर आप अपने चेहरे पर लगाते हैं तो धीरे धीरे आपके दाग धब्बे हल्के हो जाएंगे, आपका रंग बिल्कुल साफ हो जाएगा और चेहरे पर एक पार्टी ग्लो आप अचीव कर सकते हैं। इस गोल्डन फेस पैक में ना बहुत ही कॉमन चीज़ों का यूज़ किया गया है, लेकिन जो इसका रिजल्ट आप देखेंगे ना अपने चेहरे पर आप खुद हैरान हो जाएंगे और पार्टी में सब आपसे पूछेंगे कि कौन सा फेशियल आज आपने करवाया है। अचानक से कहीं आपको जाना पड़ जाता है, किसी पार्टी फंक्शन को अटेंड करना होता है और आपके पास टाइम नहीं है कि आप पार्लर जाए फेशियल करवाएं और ना ही घर में कुछ ऐसा सामान रखा है कि जिससे आप एक अच्छा सा फेस पैक बना सकते। तो कोई बात नहीं जी, आपकी किचन में बेसन तो है ना, तो बस उसको निकाल लाइए। और आज आपके साथ मैं एक ऐसा गोल्डन फेस पैक शेयर करूंगी ना जिसको लगाकर आप पार्लर का गोल्ड फेशियल भूल जाएंगे। एक नॉर्मल सा बेसन आपके चेहरे पर किस तरीके से काम कर सकता है, जादुई तरीके से आपके रंग को गोरा कर सकता है, तो इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा। बहुत ही कमाल की रेमेडी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज की रेमेडी को जानने से पहले वीडियो को कर दीजिए एक छोटा सा लाइक, बहुत ही ज्यादा मोटिवेशन मिलता है, आपका प्यार झलकता है। और चैनल को सब्सक्राइब विद बेल आइकन, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर भी कीजिएगा फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स के साथ। इस गोल्डन फेस पैक को बनाने के लिए आपको चाहिए एक से डेढ़ चम्मच बेसन, जो कि नेचुरल क्लिनजर है, चेहरे को एक्सफोलिएट कर देता है। दो चुटकी कस्तूरी हल्दी, जिससे कि आपके चेहरे पर गोल्डन निखार आएगा। एक चम्मच डालेंगे एलोवेरा जेल, काफी सूदिंग इफेक्ट आपके चेहरे पर नजर आएगा। उसी के साथ आपने लेना है एक चम्मच कर्ड यानी कि दही, इसमें लैक्टिक एसिड होता है, एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज होती हैं जो स्किन को लाइट करता है और उसी के साथ चमक लाता है, चेहरे पर झुर्रियों को कम करता है। आधा नींबू का रस डाल दीजिए, इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होती है, रंग को गोरा करता है, बहुत ही अच्छी सी चमक लाता है। तो बस बेसन के साथ इन सारी चीज़ों को आपने मिक्स कर लेना है और आपके पास एक बढ़िया सा गोल्डन फेस पैक बनकर रेडी है। बहुत ही आसान है इसको बनाना और इसे अप्लाई कर लीजिए अपने साफ सुथरे चेहरे पर। धुले हुए चेहरे पर ही आप इस फेस पैक को लगाएंगे। बहुत ही थिक लेयर के साथ आपने इसको अपने चेहरे पर अप्लाई करना है ताकि इसकी जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं आपकी स्किन के अंदर पेनिट्रेट हो और जो एक निखार है वो उभरकर बाहर आए। पंद्रह मिनट के बाद आपने इसको हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है जिससे कि एक फेशियल जैसा ग्लो आपके चेहरे पर आए। बहुत ही चमकती दमकती त्वचा आप पा सकते हैं। दो मिनट की मसाज के बाद हल्का गुनगुना पानी आपने लेना है इसको वाइप ऑफ करने के लिए। बाद नॉर्मल टैप वाटर से एक दो बार अपने चेहरे को धो लीजिए, बहुत ही अच्छा सा आपके चेहरे पर निखार आ जाएगा। चेहरा बहुत ही ज्यादा प्लम्पी, सॉफ्ट और स्मूथ नजर आएगा, एक चमक आ जाएगी। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।